Hello students, welcome to ARYAVARTA General English. Today we are going to start the new topic, direct and indirect speech. NARRATION है ये, direct narration and indirect narration. इसमें मैं आपको आज डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक नया टॉपिक बताने जा रहा हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। नरेशन क्या है? नरेशन के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। नरेशन दो तरह के होते हैं, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। अब ये नरेशन का सेंस है कि किसी की कही हुई बात को हम कितने फॉर्म्स में कह सकते हैं, किस तरीके से कह सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर किसी की कही हुई बात को ज्यों का त्यों उसके वर्ड्स में हम कह देते हैं तो वो है डायरेक्ट, और उसकी कही हुई बात को हम अपने अपने वर्ड्स में कहते हैं, उसको थर्ड पर्सन समझ के, तो वो होता है इनडायरेक्ट नरेशन। सबसे पहले reporting of speaker's word is called narration. जैसे मैंने बताया था, किसी की कही हुई बात को हम किस तरह से रिप्रेजेंट कहते हैं, किस तरह से कहते हैं, एक उसकी कही हुई बात को ज्यों के त्यों कह देना और एक उसकी कही हुई बात को अपनी तरफ से कहना, वो दो तरह से नरेशन होती है। वक्ता की कही गई बात को व्यक्त करने को नरेशन कहते हैं। जैसे Ram said to me I shall go to the Taj today. ये डायरेक्ट है। राम ने कहा आज मैं आ, मैं क्या ताज देखने जाऊंगा। I shall go to the Taj today, मैं आज ताज देखने जाऊंगा। उसकी कही हुई बात को ज्यों के त्यों कह दिया गया है। अगली बार अब इसका इनडायरेक्ट फॉर्म में मैं कहना चाहूँ, Ram told me that he would go to the Taj that day. अब इसका मीन्स है कि राम ने कहा कि वह उस दिन जो है ताज देखने गया या जाएगा। ये इनडायरेक्ट उसकी कही हुई बात को राम ने कहा कि वह उस दिन ता, ताज देखने जाएगा, ये इनडायरेक्ट है। डायरेक्ट कही हुई बात, उसकी कही हुई बात को जो वो आई का यूज़ किया गया, उसने जो वर्ड यूज़ करा था वही यूज़ हमने यूज़ कर दिया, लेकिन अब हम हमारे वो थर्ड पर्सन है, हमने ही यूज़ किया, तो ये क्या है, ये इनडायरेक्ट है। अब इसको जब हम डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो क्या होता है कि उसके कुछ रूल्स हैं, उसमें कुछ चेंजेस होते हैं। जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम कन्वर्ट करते हैं तो वो हम समझते हैं। देखो बेसिकली इसमें दो तीन चीज़ें समझनी बहुत ज़रूरी हैं। एक तो रिपोर्टर जो रिपोर्ट कर रहा है, किसी की कही हुई बात को जो बोल रहा है, वक्ता जो है, रिपोर्टर। रिपोर्टर इसमें जो जिसकी जो जिसकी राम ने कहा, किसने कहा, वो रिपोर्टर है राम। रिपोर्टिंग वर्ब जो ये ये वाला पोर्शन जो है, इसमें जो वर्ब है वो रिपोर्टिंग वर्ब है। और रिपोर्टेड स्पीच ये जो कही गई बात है, वो जो वक्ता की कही हुई बात है, अब उस बात को हम रिपोर्टेड स्पीच आई, अब जैसे राम रिपोर्टर है, सेड कहा, I shall go to the Taj today, मैं ये ये जो है रिपोर्टिंग जो है क्लॉज है। अब रूल्स इसके सीखते हैं, rules for changing direct into indirect. Use of conjunction that, सबसे पहले इसमें यूज़ करते हैं। देखो ये जो जो मैंने इसके पहले बात बताई थी, जो रिपोर्टेड स्पीच होती है जैसे, वो जो है इन्वर्टेड कॉमा में बंद रहती है। इस इन्वर्टेड कॉमा जब हम डायरेक्ट से इन्वर्ट वो इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, ये इन्वर्टेड कॉमा वाला ख़त्म कर देते हैं। यहाँ पर जो है एक जो है हम ये दैट का यूज़ करते हैं जो कंजंक्शन है, and remove comma and inverted commas, that का प्रयोग करते हैं और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटा देते हैं। चेंजिंग ऑफ टेंस, अब एक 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 चेंज ये हुआ, एक एक चेंज जो है वो टेंस से रिलेटेड है। वो क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब में नो, जब रिपोर्टिंग वर्ब होती है उसमें कोई चेंज नहीं होता टेंस रिलेटेड, और रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में चेंज होता है। कब होता है? पहले तो रिपोर्टिंग वर्ब अगर ये प्रेजेंट टेंस में है रिपोर्टिंग वर्ब, तो उसमें कोई चेंज नहीं होता। फ्यूचर टेंस में है तब भी कोई चेंज नहीं होता टेंस में। लेकिन अगर रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच में चेंज होते हैं। क्या चेंज होते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट को पास्ट इंडेफिनिट बना देते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूस को पास्ट कंटिन्यूस में बना देते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट बना देते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस को पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में चेंज कर देते हैं, पास्ट इंडेफिनिट को पास्ट परफेक्ट में, पास्ट परफेक्ट ये पास्ट कंटिन्यूस को पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में, मे है तो मे को माइट बना देंगे, कैन को कुड कर देंगे, शैल विल को वुड कर देंगे। ये टेंस से रिलेटेड। अब इसमें क्या है, एक चेंज तो ये टेंस रिलेटेड हो गया, एक प्रोनाउन रिलेटेड चेंजेस होते हैं। प्रोनाउन रिलेटेड चेंज क्या होता है, अगर रिपोर्टेड स्पीच का जो चेंज कहाँ करते हैं, रिपोर्टेड स्पीच में करते हैं। रिपोर्टेड स्पीच यानी कि जो कही हुई बात है इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, उसमें अगर प्रोनाउन ये होते हैं, इन प्रोनाउंस को किसके अकॉर्डिंग, रिपोर्टिंग क्लॉज के रिपोर्टेड स्पीच में जो प्रोनाउन है उन्हें रिपोर्टिंग क्लॉज यानी कि शुरू वाली जो जो क्लॉज होती है वो उसके सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है। अगर फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, सेकंड पर्सन है तो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, थर्ड पर्सन है तो उसमें कोई चेंज नहीं होगा। अब ये देखो इसमें लिखा है फर्स्ट पर्सन को change according to subject, second person है तो किसके अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और थर्ड पर्सन है तो नो चेंज। और क्या चेंज होता है, अब रिपोर्टिंग वर्ब में थोड़ा सा चेंज करते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब में और कोई चेंज होता है, सिर्फ क्या होता है, अगर रिपोर्टिंग तो रिपोर्टिंग वर्ब में से टू को टेल बना देंगे, सेज टू सेज टू को टेल्स बना देते हैं, सेड टू को टोल्ड कर देते हैं। ये रिपोर्टिंग वर्ब है। रिपोर्टिंग वर्ब कहाँ है? रिपोर्टिंग वर्ब ये जो है, ये जो मैं बता रहा था शुरू में, रिपोर्टिंग वर्ब है ये। अगर ये सेड टू है तो इसे टोल्ड बनाएंगे, से टू होगा तो टेल कर देंगे, और क्या होगा, सेज टू है तो टेल्स कर देते हैं। तो एक बार थोड़ा सा और समझ लेते हैं। ये रिपोर्टिंग, ये रिपोर्टिंग क्लॉज है, ये रिपोर्टेड स्पीच है। रिपोर्टेड स्पीच हमेशा डायरेक्ट में इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रहती है और रिपोर्टिंग क्लॉज जो होता है ये बाहर रहता है, उसके बाद कॉमा लगता है। जी, ये बात जो ये कौन सी बात होती है, ये बात होती है डायरेक्ट NARRATION की, और डायरेक्ट NARRATION वो होता है जिसमें कही हुई बात को ज्यों का त्यों बोलते हैं। और इनडायरेक्ट में क्या होता है, उसकी कही हुई बात को हम कहते हैं। जैसे कि ये कहा राम टोल्ड मी, जैसे सेट टू को मैंने टोल्ड कर दिया, मी that, that लगा देते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाए, ही ये आई जो था, आई मैंने वहाँ बताया था आपको, आई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, राम के अकॉर्डिंग ही हो जाएगा, he would go to the Taj. ठीक है, अब वहाँ पर मैंने बताया था शेल वेल, शेल, शेल हैं या विल हैं तो उसको वुड में बदल देते हैं, ये वुड में हमने चेंज कर दिया। ठीक है, और ये, ये भी ये that day मैंने कर रखा है, ये मैं आगे अभी रूल्स में आपको बताऊँ, टू डे को that day में बदल देता है। तो ये बेसिक आइडियाज़ आज मैंने आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट के बारे में बताई हैं। मैं इसके एग्जाम्पल, इसको जो है एग्जाम्पल्स के थ्रू और आगे नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूँगा। Thank you, thank you for watching this video and please keep on subscribe the video, uh, that channel and keep on watching this.